धरा भावी हो गई गिरफतार पुलिस वाले आ गए पकड़ने के लिए और पुलिस वालों ने भी इस बार तो चौका मार दिया ये कहके यार तुम लोग के घर में तो रोज ड्रामा होता रहता है रोज की बवाल है चलो पुलिस टेशन इसे अच्छा वहीं घर बसा लो धरा भावी एक बार फिर से श्वता की वज़े से मुसीबत में पड़ गई और इस बार तो मुसीबत में उसने रिशिता की बेटी को भी डाल दिया है अब धरा भावी पंडिया स्टोर में आई थी अपने ससुर जी की फोटो लेने के लिए तभी श्वता ने पुलिस को भी बुला लिया और कहा कि ये मेरे दुकान में चोरी करने आई थी फिर क्या पुलिस वालों को भी तो पता है कि इनके घर क्या-क्या ड्रामा होते रहता है तभी तो पुलिस वाले ने भी धरा से कह दिया कि तुम्हारा ये रोज-रोज का नाटक है फिर क्या तिल में लाई हुई रिशिता आई जब उसे पता चला कि उसकी बेटी भी जेल में है जरा रिशिता को देखिये धरा भावी पर किस कदर बरसी है वो अब रिशिता भी तो एक मा है और किसी भी मा को तकलीफ तो होगी उसकी दूद पीती बच्ची जेल में आ जाए वैसे भी रिशिता धरा भावी ने जो आइडिया दिया था ना दुकान को वापस हतियाने का उससे सहमत नहीं थी मैं तो गई थी अपनी दुकान पर अपनी चीज लेने के लिए अब वो खुननास खा के बैठी हुई है चाहे वो कोई फोटो ही की क्यों ना हो यह मेरी प्रॉपर्टी में मेरी चाहे कुछ बहुत बहुत बड़ा रामा हुआ और इस सब की जिम्मेदार एक बार फिर से धरा भावी ही साबित होगी अब श्वेता जो चाहती थी वो हो गया धरा और रिशिता में फोट पड़ गई है अब रही सही कसर घर जाकर देव निकालेगा है देखते हैं अब सुमन मा आगे क्या फैसला लेती है है मुंबै से बॉबी मंधानी के साथ एबी पी निउस रिपॉर्ट एबी पी निउस आपको रखे आगे